जब से मैंने फिल्म देखना शुरू किया तब से लेकर आज तक सोचती हूँ अगर नंबर वन पे किसी को रखना हो तो किसका नाम लूंगी। बहुत कंफ्यूजन था, लेकिन कल रात को सब कुछ क्लियर हो गया। avatar ये कोई फिल्म नहीं है, इसको आप स्पेस ट्रैवल मान सकते हो, प्रॉपर वाला, एक नई दुनिया को महसूस करना। बॉस नासा ने इतना दिमाग नहीं लगाया होगा लोगों को स्पेस में भेजते वक्त जितना दिमाग avatar के डायरेक्टर ने लगाया है इस फिल्म की दुनिया को क्रिएट करने में। एक एक चीज असली दुनिया से भी ज्यादा असली। दो हज़ार नौ में रिलीज हुई फिल्म वापस थिएटर लौटी है, इस बार फोर के टेक्नोलॉजी और जबरदस्त थ्री डी व्यूइंग एक्सपीरियंस के साथ, सिर्फ हमें ये रियलाइज कराने के लिए कि बाप बाप होता है। यकीन करोगे कल मैंने जब फिल्म देखी उसके बाद सिर्फ एक चीज दिमाग में आई सबसे पहले, एवेंजर्स एंड गेम वगैरह तो आज के टाइम में बन रही हैं, इतनी खतरनाक टाइप की टेक्नोलॉजीज जब मार्केट में अवेलेबल हैं। ये avatar तो तेरह साल पहले बन के रिलीज हुई थी जब सिनेमा में वी एफ एक्स और स्पेशल इफेक्ट्स जैसे शब्द हमारे लिए एलियन हुआ करते थे। कुर्सी पे खड़े होकर सैल्यूट मारूंगी मैं इस फिल्म को। तो चलो, जिनको फिल्म की कहानी नहीं पता है उनको छोटा सा, बिल्कुल छोटा सा इंट्रो करा देती हूँ, एक बार समझने में आसानी होगी। पेंडोरा नाम की एक एलियन दुनिया है जिसमें कुछ रेयर मटेरियल मौजूद है जिसकी माइनिंग करने के लिए कुछ लोगों को अर्थ से स्पेस में भेजा गया। बट कहानी में ट्विस्ट ये है कि जैसा हम समझते हैं हमारे अलावा यूनिवर्स में कोई है ही नहीं, सब कुछ खाली, लेकिन पेंडोरा लोगों से भरा पड़ा है। अब जैसे हम लोग ह्यूमंस हो गए वैसे पेंडोरा पे जो रहते हैं उनको बोलते हैं नावी। कम से कम दस फीट लंबे और बहुत सारी स्पेशल पावर्स वाले लोग। और इनकी दुनिया में एंट्री मारने के लिए ह्यूमंस ने avatar की आइडेंटिटी को क्रिएट किया। उनके जैसा दिखता है, उनके बीच में रह सकता है, उनकी भाषा को सीखकर उनके जैसा बन भी सकता है, किसी को पता भी नहीं चलेगा। बस यही तो मिशन है। तो फिर इस सब के बीच में गड़बड़ क्या हुई यही सोच रहे हैं। एक्चुअली नावी के बीच में avatar बना के जिस बंदे को भेजा गया उसको हो गया एक लड़की से प्यार, और यहाँ पे एक डार्क सीक्रेट पता चलता है। एलियन ये पेंडोरा पे रहने वाले लोग नहीं है, एलियंस तो मैं और आप हैं ह्यूमन। कैसे क्यों का जवाब आप खुद पता लगाना। एंड में बात यहाँ तक पहुंच जाती है कि ह्यूमन और नावी में से सिर्फ एक जिंदा रहेंगे। भयानक लड़ाई होती है जिसके क्लाइमेक्स में जादू हो जाता है। बस मैंने आपको सब कुछ सिंपल करके समझाया है, लेकिन थिएटर में जब खुद अपनी आंखों से पेंडोरा की दुनिया को देखोगे यकीन मानो सिनेमा से प्यार हो जाएगा। विजुअल्स तो इतने टॉप लेवल के हैं जो शायद आज तक ना तो आपने कभी देखे होंगे और ना ही दोबारा कभी देखने को मिलेंगे। बट भरोसा करो मेरा, avatar की पावर इसके विजुअल्स बिल्कुल नहीं है, वो तो सबसे लास्ट में आते हैं इसकी तारीफों वाली लिस्ट में। avatar की ताकत छुपी हुई है पेंडोरा पर रहने वाले लोगों के इमोशंस में और कहानी के हिडन मैसेज में। सच में यार इतना इमोशनल आप कभी खुशी कभी गम टाइप की फिल्म में भी नहीं होगे जितना avatar की दुनिया में फीलिंग्स के साथ कनेक्ट करोगे। आप हंसोगे, चिल्लाओगे, आंखों से आंसू निकलेंगे और एंड में तालियां बजाओगे सब कुछ भूलकर। मतलब ऐसा सब कुछ ना सिर्फ दिमाग में सोचना बल्कि उसको फिल्म की शक्ल देकर दूसरे लोगों के दिमाग तक पहुंचाना। इम्पॉसिबल को पॉसिबल कर दिया avatar ने। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, ऐसा मौका दोबारा पूरी जिंदगी में कभी नहीं मिलेगा आपको। चुपचाप पूरी फैमिली को लेकर जाओ थिएटर में और avatar को थ्री डी में एक्सपीरियंस करो। जितना भी पैसा बचाया आज तक उसको इस फिल्म पे लगा दो। और हाँ, सिर्फ तीन महीने का इंतजार बाकी है। दिसंबर में फिल्म का पार्ट टू आने वाला है, Avatar the way of water. उसकी तैयारी शुरू कर दो ये पुरानी वाली avatar को देखकर। एंड मेरे सवाल का जवाब, दुनिया की नंबर वन फिल्म कौन सी है? Without zero point one percent doubt Avatar और इसका सिनेमैटिक एक्सपीरियंस कोई भी दूसरी फिल्म उसके आसपास खड़ी तक नहीं हो सकती है। जाइए जाइए फटाफट भाग के जाइए, थिएटर से आपको सीधा स्पेस में जाने का मौका मिल रहा है। Don't miss at any cost. बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.